हेलो फ्रेंड, मैं हूं सविता। Savita ka Kitchen में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं गोलगप्पे, जो बिल्कुल बाज़ार के जैसा बनेगा। इसे बनाने के लिए हम आपको छोटे-छोटे tips बताते रहेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं गोलगप्पा बनाना। गोलगप्पे बनाने के लिए हम यहाँ पर एक कटोरी आटा लिए हैं। ये गेहूं का आटा है। इसी कटोरी से हम आधा कटोरी सूजी लेंगे। सूजी जो हमने लिया है वो मोटी वाली सूजी है, बारीक वाले सूजी नहीं है। और इसे हम आटे में मिक्स कर लेते हैं। आप कभी भी गोलगप्पे बनाएं तो जितना आप आटा ले रहे हैं उसका आधा आपको सूजी लेना है, तभी गोलगप्पे फूले फूले और कुरकुरे बनेंगे। इसमें हम थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके आटा को मिक्स करेंगे। एक ही बार में हमें ज़्यादा पानी नहीं डालना है, नहीं तो आटा गीला हो सकता है। और हमें आटे को गीला नहीं, कड़ा चाहिए ताकि गोलगप्पे जो है कुरकुरा बने। तो इसे हमें ज़्यादा नहीं गूँथना है, सिर्फ हल्के हाथों से मिक्स करना है। आटे को ज़्यादा गूँथ देने से गोलगप्पे जो है खस्ता बन जाते हैं। तो इसे हमें ज़्यादा नहीं गूँथना है, थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके सारे आटे सूजी को मिक्स कर लेना है अच्छे से। अगर आप मेरे तरीके से गोलगप्पे बनाएंगे तो ये बिल्कुल फुला फुला और करारा गोलगप्पा बनेगा और बिल्कुल बाज़ार के जैसा ही लगेगा। तो इसे हमने मिक्स कर लिया है। अब इस पर हम रुमाल रख देते हैं। आपके पास जो भी सूती का कपड़ा हो आप उसको रख सकते हैं। कपड़ा जो है हल्का गीला होना चाहिए ताकि हमारा जो आटा है वो सूखे नहीं। तो इसे हमें आधे घंटे के लिए रख देना है और आधे घंटे के बाद हम कपड़े को हटाएंगे और गोलगप्पा बनाना शुरू करेंगे। आप देख सकते हैं कि ये कितने अच्छे से सेट हो गया है। तो इसकी हम लोई तोड़ेंगे। तो पहले हम थोड़ा-थोड़ा आटा ले करके उसमें लोई तोड़ेंगे। तो सबसे पहले हम आटे को लंबाई में करते हुए उसकी लोई तोड़ेंगे। लंबाई में करने से यह होता है कि लोई जो है छोटा-छोटा बनाने में आसान होता है और ज़्यादा टाइम भी नहीं खींचता है। अब देख सकते हैं कि इसे हमने पतला कर लिया है। अब हम इसकी लोई तोड़ेंगे। तो लोई हम बहुत छोटा-छोटा तोड़ेंगे, ज़्यादा बड़ा नहीं तोड़ेंगे। तो आप देख सकते हैं कि लोई हमने कितना छोटा तोड़ा है। इस साइज़ के लोई तोड़ेंगे तो गोलगप्पा जो है परफेक्ट बनेगा, नहीं ज़्यादा बड़ा रहेगा और नहीं ज़्यादा छोटा। हम यहाँ गोलगप्पा बनाने के लिए जितने आटा लिए हैं उसको हम पतला करके लोई तोड़ लेंगे। सारे आटे का हम लोई तोड़ लेंगे, तब हम गोलगप्पा को बेलना शुरू करेंगे। तो हमने सारे आटे के लोई को तोड़ लिया है और इसे हम हल्के हाथों से गोल कर ले रहे हैं ताकि बेलने पर गोलगप्पे का जो शेप हो बिल्कुल गोल हो। इसे हाथों पर एक ही दो या तीन ले करके गोल करते रहेंगे, एक या दो आप कर सकते हैं। तो इसे हमने सारे को गोल कर लिया है। अब हम रिफाइन लेंगे, हाथों पर थोड़ा सा ले लेंगे आधा चम्मच के करीब, और जितने हमने लोई बनाए हैं छोटा-छोटा उसमें हम हाथों से मिला देंगे।
और जो भी एक दूसरे से चिपका हुआ है वो नहीं चिपकेगा। हमें सारे लोइयों में ही लगाना है। रिफाइन लगाने से यह होता है कि लोई जो है चिपकता नहीं है और बेलते समय भी चकले पर नहीं चिपकता है। रिफाइन हमें ज़्यादा नहीं लगाना है, उतना ही लगाना है जितना कि सारे लोइयों में मिक्स हो जाए वो। जिस कपड़े से हमने आटे को ढका था उसी कपड़े से हम लोई को ढक देंगे ताकि लोई जो है चिपके नहीं। अब हम पतली बेलन लेंगे। पतला बेलन से यह होता है कि गोलगप्पा जो हम बेलेंगे वो बिल्कुल पतला होगा। अगर आपके पास पतली बेलन हो तो आप उसका गोलगप्पा बनाने में यूज कर सकते हैं। अब हम थोड़ा सा रिफाइन चकले में और बेलन में लगा देंगे ताकि गोलगप्पा जो है चिपके नहीं। तो हमने बेलन में लगा दिया है, अब चकले में लगा देते हैं रिफाइन को। अब हम गोलगप्पा बेलना शुरू करते हैं। तो लोई को हाथ से प्रेस करते हुए और बेलन की सहायता से इसे हम गोल बेल लेते हैं। आप देख सकते हैं कि किस तरह हमें गोलगप्पा को बेलना है। बिल्कुल इसी तरह हमें पतला और गोल बेलना है। यह बहुत परफेक्ट बना है। तो इसे हम एक प्लास्टिक पर रखेंगे। जितने भी हम गोलगप्पा बेलेंगे सबको प्लास्टिक पर रख लेंगे। बेले हुए गोलगप्पा को प्लास्टिक पर रखने से यह होता है कि गोलगप्पा जो है चिपकता नहीं है। अगर आप थाली में इसे रख देंगे तो थाली में चिपकने लगता है, क्योंकि हमें सारे गोलगप्पे बना करके तब इसे तलना है। और प्लास्टिक जो है वो बड़ा रहता है। जितने भी हम गोलगप्पे को बेलेंगे सबको प्लास्टिक पर ही रखेंगे, क्योंकि प्लास्टिक हमारा जो है वो बड़ा है। आपके पास जो प्लास्टिक है उस पर भी आप बिछा करके रख सकते हैं। इसी तरीके से कुछ गोलगप्पे हम आपको बेल करके दिखा देते हैं। अगर आप मेरे तरीके से गोलगप्पे बनाते हैं तो बिल्कुल फूले फूले और क्रिस्पी गोलगप्पे बनेंगे। गोलगप्पे बनाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है कि इसे हमें सिर्फ बेलने में ज़्यादा टाइम लगता है, क्योंकि इसे हमें छोटे-छोटे बेलने रहते हैं। आप देख सकते हैं कि हमने सारे गोलगप्पे को बेल लिया है। अगर आप इससे ज़्यादा गोलगप्पे बनाते हैं तो इसके ऊपर आप प्लास्टिक बिछा दीजिए, नहीं तो गोलगप्पे जो है सूख जाते हैं और सूखने के बाद ये इसे तलने पर अच्छे से नहीं फूलते हैं। तो अब हम कढ़ाई को गर्म कर लेते हैं। कढ़ाई गर्म होने के बाद इसमें हम रिफाइंड डालेंगे। आप चाहे तो सरसों तेल में भी इसे तल सकते हैं। रिफाइंड तेल को हमें अच्छे से गर्म होने देना है, तभी गोलगप्पे जो है तलने पर वो फूलते हैं। रिफाइंड जो है गर्म हो चुका है, इसमें हम गोलगप्पे को डालते हैं। तो हम यहाँ गोलगप्पे को एक एक करके डालेंगे और, और इसे छन्नी से प्रेस करने पर ये फूल जाते हैं। तो एक हमने फुला दिया है, अब दूसरा हमने डाल दिया है फूलने के लिए, और इसे भी छन्नी से प्रेस करते रहेंगे तभी ये फूलेगा। हमें गोलगप्पे को एक एक करके ही डालना है फूलने के लिए। गोलगप्पे को तेल में डालते समय गैस का फ्लेम हम हाई रखेंगे।
और जैसे ही गोलगप्पे सारे फूल जाते हैं तो गैस का फ्लेम हम बिल्कुल लो कर देंगे, क्योंकि गोलगप्पे जो है करारे बनाने हैं हमें। हाई फ्लेम पर गोलगप्पे जो है सॉफ्ट हो जाते हैं और लो फ्लेम पर गोलगप्पे करारे बनते हैं। अब देख सकते हैं गोलगप्पा फूल भी गया है और दोनों साइड से ये हल्का लाल कलर का भी हो गया है। तो इसे अब हम तेल में से निकाल लेते हैं। ये अच्छे से करारे हो गए हैं। कुछ गोलगप्पे जो है हम आपको तल करके दिखा देते हैं। इसी तरह हम सारे गोलगप्पे को तेल में तल लेंगे। आप देख सकते हैं हमने जो गोलगप्पा बनाया है सारे फूले फूले हैं और बिल्कुल बाज़ार के जैसे हैं। तो इसे हमने सारे गोलगप्पे को तल लिया है। ये बिल्कुल करारे गोलगप्पे बने हैं। इसे हम तोड़ के भी दिखा देते हैं कितने ये करारे बने हैं। ये गोलगप्पा जो है बिल्कुल परफेक्ट गोलगप्पा बना है। उम्मीद है आपको हमारी ये रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। तो इसे आप like, share, सब्सक्राइब, comment ज़रूर करिएगा। धन्यवाद।